Hello friends अजकास वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे इस जोन को किस तरह से मारा जाता है टूजी पोजीशन में और इसको रूट आप कैसे मारेंगे पर्चिंग कितना में रखना है करेंट कितना में रखना है इसका डोर कैसे बंद करना है तो सब कुछ इस वीडियो में हम आपके साथ सेयर करेंगे तो वीडियो अगर थोड़ा से भी यार देल से अच्छा लगा तो यह एक लाइक जोरूर करेंगा अगर आप हमारे चैनल में नहीं है तो सबस्क्राइब भी जोरूर करेंगे यार वीडियो बहुत आद में देखता है लेकिन यार लाइक कोई नहीं करता है तो प्लीज एक लाइक करेंगे जो कि फ्री है सबस्क्राइब भी फ्री है आपको लाइक चैनल को सबस्क्राइब जोरूर कर लीजे ठीक है तो फ्रेंस यहां अगर आप देखेंगे तो टूजी पोजिशन में एसस का जॉइंट मारने के लिए मिला है ठीक है उपर से पर्चिंग वहां पर होस्पैप डाला था और यहां आप देखेंगे टूजी पोजिशन में रूट अभी चालो हो गया है तो इसको देखेंगे कभी भी फेंच अगर आप रूट मारते हैं तो टूजी पोजिशन में अगर रहे हैं तो थोड़ा सा टेप मार लेजेगे ठीक है क्योंकि दो इंची कर थोड़ा डाया बड़ा हता है तो फिर इसमें अगर आप यह जो है पर्चिंग जो टेफ है तो कोई दिक्कत नहीं है ठीक है और यह आपका कागज वाला है तो यार जल भी जाता है अगर आपके बाद दूसरा कुछ है तो अब लगा सकते हैं सबसे जा अच्छा होगा अगर रूइ आप देंगे तो वह उसमें आच्छा होता है और रूट मानने के लिए जैसे आप CS में मारते हैं वजसे आपको तो इसमें थोड़ा से कम बेसी हो सकता है यार आगर दास के जगा में आड़ भी आप रख देंगे फिर भी चल जागे इतना कोई बहुत बड़ा इसु नहीं है और फिर पर्चिंग के लिए इसको हमने पंदरा में रखा था ठीक रहा है कि फूरा से दो इंची में ज्यादा का जूरत पड़ता है तो मेरे हिसाब से आप 15 में भी आप खोल करके मार सकते ठीक है और इसमें मारने के लिए जैसे आप 2G में CS को मारते है वैसे आपको मारना बहुत बड़ा इसु नहीं है ठीक है आगर आप CS का जोएंट फिर्स मार लेता होंगे ना या पिर CS का जॉब जहां पर भी मारते हैं तो यार यह सेज भी मार लेगा है इसे बहुत बड़ा चीज नहीं है बस इसको पर्चंग थोड़ा सा अच्छा से मारना रहे ठीक है और यह एक चीज सबसे बड़ा यहां पर दिक्कत आने बला है यह जो आपको डोड़ है ना फिर छोटा बला जब पुड़ा जोइंट हो जाएगा जब आपतो फोड़ा सा बाकी रहें आउसको मारने के लिए दिक्कत होता है तो जब आप उतना डोल बाकी रहेगा तो आपको यह कम करना है पर्चं को साथ में है एक है फ॥्टा डाइडेक्ट आधा मίνें कर देजए नहीं हो सकत है Thank you लेकिन जब आपका परचिंग बाला है उसको सीधा आदा में कर देजेगे तो थोड़ा दिक्कत हो सकते हुआ पर डोड अगर अच्छा से बंद नहीं होगा तो बाहर तरह में मेट्याल को फेक देगा और यह भी फ्यूज भी अच्छा से नहीं होगा और अपका पेंटिशन भी नहीं जागा फिर जॉएंट एकसर में फेल हो जाएगा तो बहुत दिक है ठीक है लेकिन डोड बंद करने में थोड़ा से ज्यादा दिक्कत हो था ठीक है और जब दक आप पास तक नहीं जाएंगा उसका आगे का टांका को भी नहीं कटना है और यहां देखिए अभी रूट होने के बाद में अभी यहां पर आपका फील अप चलो हो गया तो फी फिल आप अजाएगा ठीक है अगर थोड़ा से ज्यादा थीगनेंस है तो फीर अप होट पास मारी अगर कम तीक अब जोइंट है तो घर यहां धीजाएगा पदला मार सकते हैं अब पदला होट पास मारके भी फील आप मार सकते हैं लेकिन उतना इसमें दिक्कत नहीं बात नहीं है तो आधिंग ईंची का हो गया तो थोड़ा कभी-कभी क्या होता है फिर आपको हॉट पस्मारने है हिवाँ मार आप जब दक अब को आपको फॉलारा रखना है ठीक है पर्चिंग खुला रहेगा उसके बाद जब आपको होटपास कंप्लीट हो जेए तब फिर आप पर्चिंग बंद कर दीजे उसमें कोई आपका जब आप उसको उपर में फिल आप करेंगे या फिर आगर आर्क में अगर मारेंगे ने कभी-कभी होता है कि इसमें आर् करना है ठीक है तो फाइनली फ्रेंड्स यहां पर हो गया अभी फिल आप और फाइनल का आप नहीं देखा पाए क्योंकि फाइनल हम खुद मार रहे थे तो आपको देखी इस्टाप के यहां पर आप देख सकते फाइनल हो गया है कंप्लीट इसको टूजी पोजिशन में इसको फाइनल मारी माल्टी राउन में तो वेल्डिंग आपका जौब का हिसाब से मारना यह नहीं के हाम बता रहे अपको देख लिए कितना ठीकन से कितना चोड़ा है कितना वेल्डिंग आएगा थोड़ा सा देख करके आपको सोच समझ के मारना है क्योंकि आगर आप जो वेल्डर बनना चाहता है यह भी कॉमेंट करके जोड़ बताए तब दा के लिए टेक और गोड़ भाई फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में